Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के अंतर्गत हम Geography यानी भूगोल से संबंधित तथ्यों का पूरा रिवीजन करेंगे। आप अगर को KVS एग्ज़ाम देने वाले हैं या अदर कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आप सभी लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल हो सकती है। इसको दो पार्ट में दिया जाएगा। ये Geography का पहला पार्ट है, नेक्स्ट पार्ट आपको जल्द ही दे दिया जाएगा, जिससे आप अपना कंप्लीट रिवीजन कर सकें। इसमें सिर्फ फैक्चुअल ही प्रश्न दिए गए हैं, वन लाइनर फैक्ट है। आप इसको आसानी से समझ सकते हैं और याद भी हो जाएगी। आप इसको एक से दो बार पढ़िए, सुनिए, याद हो जाएगी। चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। प्राचीन भूगोल का जनक किसे कहते हैं? तो हिकेटियस को कहते हैं। भूगो-, मानव भूगोल के लेखक कौन है? तो फ्रेडरिक रेटजेल है। उल्काओं की चमक घटना है तो आयन मंडल की। अगला देखेंगे, जो उल्काओं की चमक घटती है ये घटना क्या है? तो आयन मंडल की है। और माओरी आदिवासी कहाँ पाए जाते हैं? तो न्यूजीलैंड में। सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? तो ट्रांस साइबेरियन। सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? तो ट्रांस साइबेरियन। अगला देखेंगे, एस्किमो को के बर्फ का मकान कहा जाता है? तो इग्लू को। नीलगिरी पर्वत का उदाहरण क्या है? तो भ्रंशोत्थ पर्वत है। नीलगिरी पर्वत किसका उदाहरण है? तो भ्रंश पर्वत या भ्रंशोत्थ पर्वत का उदाहरण है। अरावली पर्वत का उदाहरण क्या? अवशिष्ट पर्वत। आपको पता होना चाहिए अरावली ही सबसे प्राचीन पर्वत है। आगे देखेंगे, भूकंपीय तरंगे पहले पता चलता है कहाँ पर? तो अधिकेंद्र पर सबसे पहले पता चलता है भूकंपीय तरंगों का। गल्फ स्ट्रीम व लेब्राडोर जलधाराएं जो हैं क्रमशः क्या है? तो जो गल्फ स्ट्रीम होती है वो गर्म जलधारा है, जबकि लेब्राडोर जो है वो ठंड जलधारा है। ये दोनों जो है अटलांटिक महासागर की जलधाराएं हैं। फिर से सुनिए, गल्फ स्ट्रीम जो है गर्म है, ग से याद रखेंगे गर्म है, और लेब्राडोर जो है ठंडी जलधारा है। दोनों अटलांटिक महासागर की जलधाराएं हैं। अंगूर उत्पादन और मछली पालन किससे संबंधित है? अंगूर जो पालन है वो विटीकल्चर से संबंधित है, जबकि मछली पालन है पीसी कल्चर से। मछली पालन किससे संबंधित है? पीसी कल्चर। अंगूर उत्पादन जो है विटीकल्चर से संबंधित है। आगे देखते हैं, बोर्नियो द्वीप स्थित है, तो बोर्नियो द्वीप कहाँ स्थित है? हिंद महासागर में। पंबन द्वीप जो है कहाँ स्थित है? भारत और श्रीलंका के बीच मन्नार की खाड़ी में। ठीक है, जैसे आपका ये भारत है, यहाँ पे आपका श्रीलंका होता है, तो इन्हीं के बीच में है आपका पंबन द्वीप। आगे देखिए, एक अंश देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ होती है ज़्यादा? तो भूमध्य रेखा पर होती है। आगे देखेंगे, दो ज्वारों के बीच समय अंतराल कितना होता है? बारह घंटा छब्बीस मिनट का अंतराल होता है दो ज्वारों के बीच, बारह घंटा छब्बीस मिनट। पश्चिम तथा पूर्वी घाट श्रेणियाँ हैं नीलगिरी पहाड़ी में। देखिए नीलगिरी पहाड़ी पर आप ऐसे भारत का मैप जब देखते होंगे तो ये आप इस साइड आपका पूर्वी घाट है, ये पश्चिमी घाट है। पूछा गया है ये जो घाटियाँ हैं किस पर हैं, तो नीलगिरी पहाड़ियों पर है। आगे देखेंगे, पृथ्वी पर वस्तु का भार सर्वाधिक है जो है पृथ्वी पर वस्तु का भार सर्वाधिक है ध्रुवों पर। सबसे ज़्यादा भार कहाँ होगा? ध्रुवों पर। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहलाता है तो भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ जो है स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी कहलाता है। एक अक्षांश के बीच की दूरी कितनी होती है? तो 111 किलोमीटर होती है। जबकि एक अंश जो है एक डिग्री देशांतर के बीच की दूरी कितनी होती है? तो ग्यारह दशमलव तेरह, सॉरी ग्यारह सौ तेरह यहाँ पे पॉइंट टू रहेगा, किलोमीटर होती है। आगे देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है एक एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को कहते हैं। तो कब से इसको माना गया है? तो अट्ठारह सौ चौरासी से। अगला देखेंगे, कोडई कनाल स्थित है कहाँ पर? तो पालनी पर्वत श्रेणी में। कोडई कनाल कहाँ स्थित है? पालनी पर्वत श्रेणी में। अगला श्रीलंका के उत्तरी और दक्षिणी भाग को अलग करता है, कौन अलग करता है? तो एलिफेंटा पास जो है अलग करता है। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी क्या कहलाती है? तो दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी गोरे कहलाती है। भूमध्य सागरीय जलवायु उपयुक्त है फलों के लिए। जो भूमध्य सागरीय जलवायु है किसके लिए उपयुक्त है? तो फलों के लिए। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो जेनेवा में है। आइए आगे देखते हैं। देखिए दिया हुआ है आपका विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो राइन नदी है। राइन नदी जो है विश्व की सबसे व्यस्त और व्यापारिक नदी है। भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहते हैं? तो जिब्राल्टर संधि, जल संधि को जो है भूमध्य सागर की कुंजी कहते हैं। हीरा की खान कहाँ है? तो किम्बरले दक्षिण अफ्रीका में है। सोने की खान कहाँ है? तो जोहान्सबर्ग में है, दक्षिण अफ्रीका में। याद रखेंगे हीरा और सोना जो उसकी खाने हैं दोनों दक्षिण अफ्रीका में है। एक हीरा किम्बरले में है, सोने की जो खान है जोहान्सबर्ग में है। सर्वाधिक वर्षा अंकित की जाती है तो भूमध्य रेखीय पर जो है की जाती है। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला दिया हुआ है हमारा, आपने यहाँ तक पढ़ा। अगला देखेंगे सर्वाधिक वर्षा कहाँ अंकित करी जाती है? तो भूमध्य रेखीय पर करते हैं। अखब, जो है अखबारी कागज का उत्पादक देश कौन सा है? तो कनाडा है। लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो आंड्रोट है। एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो यांग टिसी क्यांग है। एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो यांग यांगटीसी क्यांग है। सर्वाधिक भूकंप आते हैं कहाँ पर? प्रशांत महासागर में। अगला है रबर फसल है तो भूमध्य रेखीय जलवायु की। जापान का नागासाकी कहाँ स्थित है? तो क्यूशो द्वीप पर। इसी पर क्या गिराया गया था? बम गिराया गया था, हिरोशिमा बम। देखिए जापान का नागासाकी कहाँ है? तो क्यूशो द्वीप पर है। वायुमंडल का सबसे निचला स्तर क्या होता है? तो क्षोभ मंडल होता है। ओजोन परत को नुकसान पहुंचाने वाली प्रमुख गैस कौन सी है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। ओजोन गैस ओ थ्री होती है, आपको पता होना चाहिए। तो उसको नुकसान पहुंचाने वाली गैस कौन सी? क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। पर्ल टावर कहाँ स्थित है? संघाई में। ज्वालामुखी उद्गार छिद्र कहलाता है, क्रेटर।
बायोटेक पार्क अवस्थित है कहाँ? लखनऊ में। भारत का सबसे पहला जल विद्युत केंद्र स्थापित किया गया था दार्जिलिंग, पश्चिम बंगाल में। भारत का सबसे पहला जल विद्युत केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो दार्जिलिंग, पश्चिम बंगाल में। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे दिया हुआ है, चंदन का वृक्ष मिलता है कर्नाटक राज्य में। ज्वार भाटा उत्पन्न होने का क्या कारण है? चंद्रमा व सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल। चंद्रमा और सूर्य के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही ज्वार भाटा क्या है, उत्पन्न होता है। सबसे बड़ा प्रायद्वीप क्या है? तो अरब प्रायद्वीप जो है सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। संसार में दिन और रात बराबर होते हैं। कब दिन रात और बराबर होते हैं? 21 मार्च और 23 सितंबर को दिन रात बराबर होते हैं। 21 मार्च और 23 सितंबर को जो है दिन और रात बराबर होंगे। आगे देखते हैं, प्रेयरी प्रदेश का मुख्य उत्पाद क्या है? तो प्रेयरी प्रदेश का मुख्य उत्पाद गेहूं है। सबसे छोटा महासागर कौन सा है? सबसे छोटा महासागर है आर्कटिक महासागर। पनामा नहर किसे जोड़ती है? तो अटलांटिक और प्रशांत महासागर को जोड़ती है। पनामा नहर अटलांटिक और प्रशांत महासागर को जोड़ती है। सूर्य का आंतरिक भाग क्या कहलाता है? तो फोटोस्फीयर कहलाता है। हिंद महासागर का सर्वाधिक गहरा गर्त कौन सा है? तो सुंडा गर्त जो है सबसे गहरा गर्त है। अगला देखेंगे, विषुवतीय प्रदेशों में वर्षा होती है। तो विषुवतीय प्रदेशों में संवहनीय वर्षा होती है। कुल्लू घाटी स्थित है। कुल्लू घाटी कहाँ है? धौलाधार और पीर पंजाल श्रेणियों के बीच स्थित है। विश्व की गहरा गहरी खाई मरियाना ट्रेंच कहाँ स्थित है? तो विश्व की सबसे गहरी खाई कौन सी है? तो मरियाना ट्रेंच है, ये प्रशांत महासागर में स्थित है। यूराल पर्वत सीमा निर्धारण करता है किसका? एशिया और यूरोप के बीच में यूराल पर्वत जो है उसका सीमा निर्धारण करता है। माउंट कैमिले जो है, माउंट मैकिनले किस पर्वत की चोटी है? तो रॉकीज पर्वत की चोटी है उत्तरी अमेरिका की। आगे देखेंगे, एशिया का मृत सागर उदाहरण है किसका उदाहरण? तो रिफ्ट घाटी का। अभ्रक उत्पादक में प्रथम स्थान किसका है? तो चीन का है। रेगुर मिट्टी की प्राप्ति होती है लावा से। रेगुर मिट्टी की प्राप्ति किससे होती है? लावा से। रेगुर मिट्टी किसे कहते हैं? काली मिट्टी को ही। नीलगिरी की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? तो दोदा बेटा है। नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच कौन सी पर्वतमाला है? तो सतपुड़ा जो है, यहाँ पे जैसे आपकी एक नर्मदा है, ताप्ती है, बीच में आपका पर्वतमाला है, वो है सतपुड़ा। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे दिया है, कपास उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र है। चिल्का झील लंगूर झील है एक, वो कहाँ स्थित है? तो महानदी और गोदावरी के मुहाने पर स्थित है। विश्व में पहला स्थापित बिजली घर कौन सा था? तो कहाँ पर था? तो यूएसए में। फूलों की घाटी चमोली कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में। मकराना संगमरमर की खाने कहाँ है? राजस्थान में। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा किससे गुजरती है? तो बेरिंग स्ट्रेट से गुजरती है। भारत में सबसे पहला तेल कूप कहाँ था? तो डिगबोई में था। थल एवं समुद्र समीर बनाने वाले बनने का कारण क्या है? तो संवहन है। क्वार्ट्ज बनता है सिलिकॉन ऑक्साइड से। क्वार्ट्ज किससे बनता है? सिलिकॉन ऑक्साइड से। व्यापारिक पवनें चलती हैं उपोष्ण उच्च दाब से। व्यापारिक पवनें किससे चलती हैं? उपोष्ण उच्च दाब से। भारी जल तैयार किया जाता है ट्राम्बे में।
आइए आगे देखते हैं। सबसे अधिक नौगम्य दो नदियाँ कौन सी हैं? तो सबसे अधिक नौगम्य जो है गंगा और ब्रह्मपुत्र है। भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे पुराना भूखंड क्या है? तो प्रायद्वीपीय भारत है। सबसे ऊँचा जोग जोग जलप्रपात कहाँ है? तो कर्नाटक में है, इसी को गरसोप्पा कहते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की बड़ी नदी कौन सी है? तो गोदावरी है। प्रायद्वीपीय भारत पूछा है तो गोदावरी है। प्रशांत महासागर का प्रवेश द्वार क्या है? पनामा नहर। प्रशांत महासागर का प्रवेश द्वार क्या है? पनामा नहर। विश्व का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा कौन सा है? तो कैनेडी हवाई अड्डा सबसे व्यस्त हवाई अड्डा है। भारत में परमाणु शक्ति का बड़ा केंद्र कहाँ पर है? तो वो है तारापुर में। चूना पत्थर, डोलोमाइट, बलुआ पत्थर आदि उदाहरण हैं अवसादी चट्टानों के। विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? तो विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला एंडीज है। आइए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है आपका अगला, महासागरीय जल का तापमान है कितना होता है महासागरीय जल का तापमान? तो पाँच से पाँच डिग्री सेल्सियस से तैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। आगे बढ़ते हैं। सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कहाँ है? तो ग्रेट बैरियर रीफ है। अटलांटिक महासागर में उठने वाला चक्रवाती तूफान कौन सा है? हरिकेन्स है, नाम याद रखेंगे। अटलांटिक महासागर में उठने वाला चक्रवाती तूफान कौन सा? हरिकेन्स है। रेड इंडियन प्रजाति जो है प्रमुख प्रजाति या जाति कहाँ की है? तो उत्तरी अमेरिका की है। नील नदी का उद्गम स्थल क्या है? विक्टोरिया झील। अटकामा मरुस्थल कहाँ है? तो चिली दक्षिण अमेरिका में है। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है पश्चिम से पूर्व। पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर कैसे घूमती है? तो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। नर्मदा एवं ताप्ती नदियाँ बहती हैं, पश्चिम की ओर बहती हैं। आपको पता होना चाहिए कुछ ही नदी हैं, दो तीन, जो कि इस साइड बहती है, मतलब पश्चिमी की तरफ। जैसे इधर आपका पश्चिमी घाट हुआ, ये पूर्वी घाट हुआ, तो ये नदियाँ इधर को बहती हैं और मैक्सिमम नदियाँ आपकी पूर्वी घाट से निकलती हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। अंटार्कटिका महाद्वीप कहाँ स्थित है? तो अंटार्कटिका दक्षिणी ध्रुव पर स्थित है। ठीक है, आगे देखेंगे। विश्व का जो है सबसे गहरा और बड़ा महासागर कौन सा है? तो प्रशांत महासागर है। अंध महासागर किसे कहते हैं? तो अटलांटिक महासागर को कहेंगे। टिटिकाका झील कहाँ स्थित है? तो दक्षिणी अमेरिका में। भारत एवं विश्व का न्यूनतम वर्षा वाला क्षेत्र बताइए। तो लेह जम्मू कश्मीर है। आइए आगे बढ़ते हैं। काली मिट्टी का निर्माण कहाँ से होता है? तो बेसाल्ट चट्टानों से होता है। देश का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई न्हावा शेवा है। एशिया में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश कौन सा है? तो मालदीव है। ब्राजील के कहवा बाग कहा कहलाते हैं? तो फैजेंडा कहलाते हैं। पृथ्वी को बांटा गया है 24 समय कटिबंधों में, जो है 24 जो टाइम कटिबंध जो होते हैं उसमें बांटा गया है। ग्रीनविच स्थित है, यूके में स्थित है।
अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या कितनी होती है? तो 180 होती है। और देशांतर रेखाओं की कुल संख्या कितनी होती है? तो 360 होती है। इंडीज पर्वत उदाहरण है वलित पर्वत का। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी स्थित है तो लिपारी द्वीप पर। ओजोन परत अवस्थित है तो समताप मंडल पर। रसायन मंडल कहलाता है। मध्य मंडल हवाई जहाज़ कहाँ उड़ते हैं? तो समताप मंडल में उड़ते हैं। भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो मध्य अंडमान है। भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो मध्य अंडमान है। वोल्गा नदी गिरती है कैस्पियन सागर में। वोल्गा नदी कैस्पियन सागर में गिरती है। विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी कौन सी है? होंगहो नदी है। अगला है आपका सामान्यतया डेल्टा की आकृति होती है, त्रिभुजाकार होती है। सरक्रीक रेखा स्थित है कक्ष के रन में। अरावली पर्वत की ऊँची चोटी कौन सी है? तो गुरु शिखर। गुरु शिखर किसकी सबसे ऊँची चोटी है? तो अरावली पर्वत की। इलायची की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? तो केरल में। नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो अमरकंटक से होता है। अगला देखेंगे, भारत का सबसे बड़ा ज्वार नदमुख स्थित है हुगली नदी के मुहाने पर। भारत की सबसे बड़ी लैंगून झील कहाँ स्थित है? तो चिल्का झील है। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कहाँ है? तो विशाखापत्तनम। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह विशाखापत्तनम है। सबसे पहले मानसून कहाँ पहुँचता है? तो केरल में। Forest survey of India FSI है, देहरादून में है। सबसे अधिक पानी सोखने वाली मिट्टी कौन सी? दोमट मिट्टी है। भारत में काली मिट्टी का सर्वाधिक क्षेत्र कहाँ पर है? तो महाराष्ट्र में सर्वाधिक क्षेत्र है। अगला देखते हैं, इलायची तथा काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो केरल है। आइए हम आगे बढ़ें। अगला देखिए दिया हुआ है, सर्वाधिक हिरण कहाँ पाया जाता है? तो भारत में। रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य प्रसिद्ध है टाइगर के लिए। भारत का सबसे महँगा शहर कौन सा है? बम्बई है। पोंग बाँध स्थित है व्यास नदी हिमाचल प्रदेश में। थीन बाँध कहाँ स्थित है? तो रावी नदी पंजाब में। मकर रेखा को दो बार काटती है तो लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। भारतवर्ष की जल क्षेत्र सीमा है बारह नाटिकल मील। हिमाचल प्रदेश श्रेणी की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा कौन सा है? तो काराकोरम है। दर्रा जो है सबसे ऊंचाई पर स्थित है। अगला है, एक डिग्री देशांतर में कितना अंतर होता है? तो एक डिग्री देशांतर में चार मिनट का अंतर होता है, मतलब एक डिग्री बराबर फोर मिनट। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा कहाँ किसके साथ है? तो बांग्लादेश के साथ है। भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा अफगानिस्तान के साथ है। पूर्व का बोस्टन किसे कहते हैं? अहमदाबाद को। अरुणाचल प्रदेश पहले जाना जाता था किस नाम से? तो नेफा। नेफा को पहले, नेफा का ही नाम अरुणाचल प्रदेश था पहले।
समुद्री उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? तो केरल है। जलोढ़ मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ वाली मिट्टी होती है। में अधिकता किसकी होती है? तो कार्बनिक पदार्थों की। लाल मिर्च के पाउडर में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो लाल मिर्च के उत्पादन में सबसे अग्रणी राज्य जो है आंध्र प्रदेश है। भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? तो जलोढ़ मिट्टी है। अगला है कावेरी जल विवाद किसके बीच है? कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच है कावेरी जल विवाद। कावेरी जल विवाद किसके बीच है? तो कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग जो है कहाँ बहता है? तो मध्य प्रदेश में। अरावली पर्वत श्रृंखला विभाजित है लूनी एवं व्यास नदियों के द्वारा। एक सींग वाला गेंडा के लिए क्या प्रसिद्ध क्या है? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम का है। नेशनल वुड फॉसिल्स पार्क स्थित है जैसलमेर राजस्थान में। नेशनल वुड फॉसिल्स पार्क कहाँ है? जैसलमेर राजस्थान में। भारत में सर्वप्रथम तेल परिष्करण संयंत्र स्थापित किया गया था डिगबोई में 1901 ईस्वी में। सर्वोत्तम सर्वोत्तम प्रकार का कोयला कौन सा होता है? तो सर्वोत्तम प्रकार का कोयला क्या होता है? एंथ्रासाइट। ग्रेनाइट किसका उदाहरण है? तो ग्रेनाइट आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। ग्रेनाइट आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ था? तो हुआ था 1869 ईस्वी में हुआ था। स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो 1956 में हुआ था। पनामा नहर का निर्माण कब हुआ था? तो 1914 में हुआ था। भारत की जलवायु कैसी है? तो उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून का आरंभ होता है मध्य जून के से सितंबर तक। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून का आरंभ कब होता है? तो मध्य जून से मध्य जून से सितंबर तक होता है। आगे बढ़ते हैं। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी जनजाति गोंड है। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। क्षोभ मंडल की मोटाई कितनी है? बढ़ जाती है कब? गर्मी में। क्षोभ मंडल की मोटाई कब बढ़ती है? तो गर्मी में। एशिया में विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा? सिंगापुर। एक अंश देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ होती है? तो विषुवत रेखा पर होती है। विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो कोटोपैक्सी है इक्वाडोर में। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारा आगे दिया हुआ है, पृथ्वी की सतह के नीचे का द्रवीभूत शैल क्या होता है? तो उसे हम मैग्मा कहते हैं। अगला है सुंडा गर्त स्थित है हिंद महासागर में। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? तो आर्गन है। क्षोभ मंडल की धरातल से ऊंचाई कितनी होती है? चौदह किलोमीटर। संचार उपग्रह स्थित होते हैं आयन मंडल में। रोटी की डलिया, रोटी की डलिया कहलाती है तो यूक्रेन यूरोप को कहते हैं। ग्लोब पर जो है दाब कटिबंध की संख्या सात होती है। वर्षा की मात्रा मापी जाती है रेनगेज से। भारत का दक्षिणतम द्वीप जो है कौन सा है? तो ग्रेट निकोबार है। आगे बढ़ते हैं, कालाहारी मरुस्थल स्थित है तो दक्षिण पश्चिम अफ्रीका में। विश्व की सबसे चौड़ी जलसंधि कौन सी है? तो डेविस है। समु अगला है समुद्री जल की औसत लवणता कितनी होती है? तो पैंतीस परसेंट होती है। विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार आता है फंडी घाटी में आता है। मर्ले डार्लिंग नदी कहाँ बहती है? तो ऑस्ट्रेलिया में बहती है। मर्ले डार्लिंग नदी ऑस्ट्रेलिया में बहती है। डक्कन पास स्थित है दक्षिण अंडमान तथा छोटा अंडमान के बीच भारत स्थित है उत्तर पूर्वी गोलार्ध में। अगला है तुलबुल परियोजना संधि है झेलम नदी से। अगला है एशिया का बंजर भूमि है थार मरुस्थल। सहारा मरुस्थल स्थित है उत्तरी अफ्रीका में। पारा उत्पाद में अग्रणी देश कौन सा है? स्पेन है। सर्वाधिक प्रवासी जनजाति पाई जाती है संयुक्त राज्य अमेरिका तथा कनाडा में। जकार्ता का प्राचीन नाम क्या है? तो बटाविया है। गंधक उत्पादन में अग्रणी देश कौन था? यूएसए है। अगला है विश्व का सबसे बड़ा मोटर वाहन कार उद्योग केंद्र स्थित है तो डेट्रायट उत्तरी अमेरिका में। दक्षिण अमेरिका के वृक्ष रहित घास का मैदान क्या कहलाता है? तो उसे पंपास कहते हैं। रुद्रसागर झील स्थित है मध्य प्रदेश में। प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहते हैं ज्वालामुखी को। मीटीरियोलॉजी अध्ययन कहलाता है मौसम का। विश्व का सबसे बड़ा नदी मुहाना डेल्टा है गंगा नदी का डेल्टा। नियाग्रा जलप्रपात कहाँ पर है? तो यूएसए में है। सुंडा गर्त अवस्थित है हिंद महासागर में। ग्रेट बैरियर रीफ स्थित है प्रशांत महासागर में। मृत सागर अवस्थित है जॉर्डन एवं इजराइल के बीच। सिटी ऑफ गोल्डन गेट कहाँ पर है? तो सैन फ्रांसिस्को नगर में। एशिया का क्षेत्रफल कितना है? चौवालीस मिलियन वर्ग किलोमीटर। विषुवत रेखा पर एक दिन की अवधि कितनी होती है? बारह घंटे। पृथ्वी एक घंटे में घूमती है पंद्रह डिग्री देशांतर। और अगला है आपका पृथ्वी के आयु का आकलन किया जाता है यूरेनियम डेटिंग द्वारा। चीन की स्थलीय सीमा लगी है तेरह देशों से। रेडियो तरंगे परावर्तित होती हैं आयन मंडल से। यूरेनियम उत्पाद में अग्रणी देश कौन सा है? तो कनाडा है। इस वीडियो में आपको geography का पार्ट वन मिला है, पार्ट टू जल्द ही आपको दे दिया जाएगा जिससे आप अपना रिवीजन कर सकें। आप कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो इससे आपका रिवीजन कम्प्लीटली लगभग हो जाएगा और डीप में पढ़ने के लिए तो आपको बुक का सहारा लेना ही पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।